आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं बहुत बढ़िया आपको न्यूज़ बताऊंगा। अभी क्या है कि North Korea जो है वो फुग्गे भेज रहा है, बलून फुला रहा है, गुब्बारे, प्यारे प्यारे गुब्बारे, और North Korea South Korea में भेज रहा है जिसमें कचरा भरा हुआ है। क्राइम अफेयर्स को सब्सक्राइब करें और हमारे study glows dot com website को विजिट करें। वहाँ पे डेली बेसिस पे करंट अफेयर्स और एडिटोरियल्स अपडेट हो रहे हैं। तो क्राइम अफेयर्स का लिंक कमेंट बॉक्स में दिया है। तो South Korea ने देखो क्या हुआ था कि 27 मई को North Korea एक स्पाई सैटेलाइट जो है वो प्लेस करने चाह रहा था, लेकिन वो फेल हो गया, वो नहीं कर पाया। तो अब उसके बाद वो बीच में एक्सप्लोड हो गया, आप समझ सकते हो। तो South Korea ने फिर इमरजेंसी मीटिंग बुलाई, इनकी जो रूलिंग पार्टी है, और बोला कि भैया बताइए कि ये जो North Korea कर रहा है, बीच में ही एक्सप्लोड हो गया, टुकड़े हमारे यहाँ गिरे, क्या किया जाए। यही नहीं, अभी और सुनिए, North Korea मई से ही पता नहीं पगला चुका है इस समय। अभी मैंने नॉर्थ किम जोंग उन पे एक लेक्चर किया था, inside the mind of a dictator, आपने देखा कि नहीं उसको देखिएगा। तो जो जीपीएस सिग्नल्स हैं वो जैम कर रहा है Korean peninsula. 10 short range ballistic missile जो है वो फायर कर चुका है। 18 मल्टीपल रॉकेट जो कि सी ऑफ जापान में इसने फायर की है। प्योंगयांग ने बोला है कि देखिए जो शिप यहां से गुजरते हैं ना, हम उसको भी मारेंगे। और सबसे बड़ी बात, 2000 से ज्यादा बलून्स जिसमें सिर्फ और सिर्फ कचरा भरा हुआ है इस तरीके का। कितना मजा आएगा कि बलून जो है वो ऐसे आए और उसमें कचरा भरा हो और वो नीचे चला जाए, और उसमें कचरा ऐसा वैसा नहीं, इंसान का मल मूत्र। तो South Korea जो कि डेवलपमेंट के लिए जाना जाता है, अपने के पॉप कल्चर के लिए जाना जाता है, अपनी इंडस्ट्रीज के लिए जाना जाता है और अपनी क्लीनलीनेस के लिए जाना जाता है, कुछ इस तरीके की तस्वीरें जो है वहां पे हमको देखने को मिल रही हैं। तो अब South Korea बोल रहा है भैया करें तो करें क्या, बोले तो बोले क्या, अभी तक 700 बलून्स जो हैं वो लैंड कर चुके हैं। ज़्यादा डैमेज तो नहीं हुआ। जो इंसान की पॉटी होती है ना, है ना, हम जो हगते हैं वो यहाँ पे एक तरीके से सब पड़ा हुआ है और ये बड़ा ही खतरनाक है, मतलब एक तरीके से बहुत ही ग्रॉस है। तो senior PPP official Chu Kyung Young ये बोले हैं कि किम जोंग उन पगला चुके हैं और अब हम प्राइ-, अब उनको प्राइस पे करना पड़ेगा। देखिए South Korea भी सेम चीज़ करता है, आपको पता है। South Korea, क्योंकि North Korea में कुछ एक्सेस तो है नहीं, तो South Korea क्या करता है, बलून में पीडी फंसा देता है। अगर आप North Korea के किसी आदमी से बात करेंगे, एक North Korea की जो मोहतरमा है वो भाग गई, अमेरिका भागी, तो उनसे पूछा कि आपके ह्यूमन राइट्स है, बोला ह्यूमन राइट्स वो क्या होता है। तो North Korea जो है ना वो बहुत ही डेंजरस है, ठीक है ना, बहुत डेंजरस। और वहां पे लोगों को कुछ पता वता है नहीं, क्योंकि वहां का ब्रेन वॉश किया गया है।
ओके, और क्यों वहां पे विद्रोह नहीं होता? क्योंकि फैमिली फैमिली पे नजर रखती है, वहां पे यूनिट्स हैं। मतलब ऐसा है ना कि फैमिली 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 फैमिली, मतलब ऐसे 20-25 फैमिलीज का एक यूनिट है, तो हर एक फैमिली दूसरे पे नजर रखती है। अगर आपने विद्रोह किया तो आपके ही फैमिली का मेंबर आप सरकार को बता देंगे और आप मार दिए जाओगे। इतना डर है वहां पे, इंसान की जान बहुत सस्ती है। तो North Korea दुनिया से कटा हुआ है, लेकिन South Korea क्या करता है, जैसे स्क्विड गेम था तो स्क्विड गेम की पीढ़ी फंसा के यहां पे भेज दी। तो ये ऐसे नॉर्थ, ये साउथ को, North Korea जो South Korea से ही सीखा है, नॉर्थ South Korea से भी बहुत सारे बलून्स जो है वो आते हैं, लेकिन उसमें ट्रैश नहीं होता, उसमें अच्छी चीजें होती हैं, ठीक है। अब बोला है कि अभी माफी मांगे Kim Jong Un, Kim Jong Un बोल रहा है कि बेटा ज्यादा मत बोलो वरना अगला फुग्गा तुम्हारे घर में भेजेंगे, ऐसा उन्होंने बोला तो नहीं है। 2018 जो इंटर कोरियन पीस पैक्ट है, जब तक म्यूचुअल ट्रस्ट दोनों कोरियन, दो कोरिया के बीच में रिस्टोर नहीं होता तब तक हम इस ट्रीटी को रिस्टोर नहीं करेंगे। तो South Korea जो है अब फिर से प्रोपागेंडा ब्रॉडकास्ट शुरू करेगा। South Korea जो कर रहा है, जो मैं आपको बताता हूं, वो एक रेवोल्यूशन भी चाहता है कि कुछ करके, क्योंकि देखिए एक ही है दोनों, बट एक पागल लीडर की वजह से North Korea बर्बाद है। तो साउथ, ये, अ, South Korea चाहता है कि किसी तरीके से अगर विद्रोह हो जाए ना तो मजा आ जाए, तो उसके लिए प्रोपागेंडा सबसे इंपॉर्टेंट होता है। तो South Korea की जो कैपिटल है सियोल, उसने बोला कि देखिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि अब हम प्रोपागेंडा शुरू करें, वरना ऐसे तो बर्बाद हो जाएंगे। तो बहुत सारे लाउड स्पीकर्स जो है वो लगाए गए हैं। कहाँ पे? डीएमजेड। आपको पता है ना कि 1950 से लेकर 53 तक कोरियन वॉर चली है ना। चाइना और रशिया ने सपोर्ट किया North Korea को, जो आज भी कर रहे हैं, एक्सेस ऑफ इविल। तो अब क्या है कि सिगमन री इधर South Korea के और इधर किम जोंग इल है ना। तो अब क्या हुआ, मतलब किम इल संग, तो बेसिकली क्या हुआ कि सपोर्ट था, तो ये ऐसे घसी, पीछे घसीटते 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 पूरा कोरियन पेनिनसुला इनके पास। फिर अमेरिका ने सपोर्ट किया, तो फिर उसके बाद पीछे घसीटते घसीटते वो वापस चले गए। तो फाइनली ये हुआ कि काम करते हैं, एक पैरेलल 17 पैरेलल लाइन जो है वो बनाते हैं, और इसमें क्या होगा कि एक डीएमजेड जो है वो क्रिएट किया जाएगा। मतलब अभी भी South Korea North Korea war में है, डीमिलिटराइज्ड जोन है 3 किलोमीटर का, 1 किलोमीटर इधर साइड, 1 किलोमीटर इधर साइड, और बीच में जो है वो, तो बेसिकली ये पूरा का पूरा डीएमजेड में ही हो रहा है। तो जो North Korea South Korea को सेपरेट करता है, 1953 में समझौता हुआ था, तो डीएमजेड में ही लाउड स्पीकर जो है वो लगाए गए हैं। अब उसमें यहाँ पे दस, 2018 में जो पीस ट्रीटी हुई थी उसके तहत इसको बंद कर दिया गया था, क्योंकि इसका मतलब यही था कि एस्केलेशन हो सकता है। लेकिन क्योंकि ये साइकोलॉजिकल वॉरफेयर है, North Korea जो है उसने बोला कि देखिए अगर तुमने अभी ये सब फिर से शुरू किया तो जैसा हमने पहले किया था, पिछली बार भी जब ये लाउड स्पीकर लगाए गए थे तो North Korea ने इसको खत्म करने की मिसाइल एसएल मार की कोशिश की थी। South Korea बोला है कि ये जो चाइल्डिश और वल्गर प्रोवोकेशन है, ये थ्रेटनिंग है और ये दोबारा से प्रोपेगेंडा ब्रॉडकास्ट हम शुरू कर सकते हैं। तो अब ये अजीब गरीब तो है ही है कि गुब्बारे में नीचे लटका दो कूड़ा और कहीं पे फेंक। बढ़िया स्ट्रैटेजी है यार, मतलब अगर देखोगे वो पड़ोसी पड़ोसी वो परेशान कर रहा है, लेकिन ऐसा करना नहीं बेटा, जेल चले जाओगे, बता रहा हूँ। लेकिन ऐसे आया तो ठपक कैसे वहां पे गिर गया। तो यही है। चुन बोल रहे हैं कि नॉर्थ जो है तुरंत हमने रिस्पॉन्ड किया और हमने बोला कि भाई बलून भेजना बंद करो और अगर ऐसा ही हुआ तो फिर तुम देख लेना। और आपको पता है कि इस समय रशिया को North Korea तगड़े तरीके से सपोर्ट कर रहा है, रशिया North Korea से वेपन्स खरीद रहा है। रिटायर्ड जनरल ने बोला कि जितनी टेंशन है ये एक एस्केलेशन को पुश कर सकता है, क्योंकि इस समय हालात बहुत ख़राब हैं। North Korea और South Korea के रिश्ते सबसे निचले स्तर पे हैं, तो माइट बी पॉसिबल कि एक वॉर हो सकती है, मतलब हम ये कह नहीं रहे हैं। और जिस तरीके से रशिया चाइना सब कोई सपोर्ट कर रहा है, रशिया यूक्रेन वॉर ऑलरेडी चल रही है, तो ये एक चिंता का विषय तो है। North Korea अपनी चीज़ें करता रहेगा, आप ज़्यादा उसको कुछ कर नहीं सकते, you can really can not do anything. और किम जोंग उन जो है वो तो आपको पता ही है कि चाहेंगे ही वॉर हो जाए, लेकिन बेवकूफ़ नहीं है वो, ठीक है, रिस्क लेके अगर उनको सपोर्ट मिलेगा तो कूद भी जाएंगे वॉर में, बट उनको पता है कि रिस्क बहुत बड़ा है, क्योंकि इधर अगर अमेरिका आ गया तो प्रॉब्लम हो गया। अब इनके पिताजी और इनके दादाजी जो हैं, इनके पिताजी तो बहुत खतरनाक आदमी थे, ज़्यादा बोलते बोलते नहीं थे क्योंकि हकलाते थे। तो इनके पिताजी इनके दादाजी हमेशा से ही चाहते थे कि South Korea जो है हमारा हो जाए, दोनों ही South Korea भी यही चाहता है। लेकिन अब यही है कि अभी तो फिलहाल एस्केलेशन दिख रहा है, बट वॉर हो जाएगा तो ऐसा नहीं है, ठीक है। बलून्स है, ट्रैश के साथ वो भेज रहा है, कोरियन एयर डिफेंस को वायलेट तो कर रहा है, बट ऐसा नहीं कि मिसाइल आ रही है या एरोप्लेन आ रहे हैं या हेलीकॉप्टर आ रहे हैं, बट हाँ एक एस्केलेशन है, खतरनाक है ये। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.